नमस्कार। स्कूल में, कॉलेज में अपनी value kaise badhaye? वैसे तो हर जगह आपकी वैल्यू होनी चाहिए, आपके समाज में, आपके दोस्तों के बीच में, आपकी सोसाइटी के बीच में, हर जगह आपकी वैल्यू होनी चाहिए। लेकिन अधिकतर बच्चे मुझसे पूछते हैं कि सर के कॉलेज में, स्कूल में हम अपनी value kaise badhaye, वहाँ पर भी हमारी वैल्यू हो और सब हमें सम्मान दे, ऐसा क्या करें? टीचर हमें सम्मान दे, फ्रेंड्स हमें सम्मान दे और कॉलेज में हमारी एक अच्छी इमेज हो, ऐसा क्या करें? तो अगर स्कूल कॉलेज में अगर आपको अपनी वैल्यू बढ़ानी है ना, तो कुछ ये बातें आपको फॉलो करनी पड़ेगी। सबसे पहले आपको अनुशासन में रहना होगा, डिसिप्लिन में रहना होगा। अगर आप अनुशासन में रहेंगे ना तो टीचर आपका सम्मान करेंगे, लड़कियां आपकी रेस्पेक्ट करेंगे, सारे फ्रेंड आपकी रेस्पेक्ट करेंगे, हर जना आपका रेस्पेक्ट करेगा। आप कभी आ रहे हैं कभी नहीं आ रहे हैं, आप स्कूल में टाइम पास कर रहे हैं, आपका अनुशासन नहीं है, आप क्लास में मटर गश्ती कर रहे हैं, तो आपकी कौन वैल्यू करेगा, आपका कौन सम्मान करेगा? टीचर की नज़रों में भी आप जीरो हो जाओगे। तो स्कूल और कॉलेज में वैल्यू बढ़ाने का सबसे पहले और नंबर वन शर्त यही है, अनुशासन में रहे, डिसिप्लिन में रहे आप। अगर आप इसमें रहोगे ना तो आपकी वैल्यू जरूर बढ़ेगी। लड़कियों की रेस्पेक्ट करें, ये बात बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक बता रहा हूँ मैं आपको, चाहे कॉलेज में हो या चाहे आप स्कूल में हो। बहुत से जने क्या करते हैं, लड़कियों की मजाक उड़ाते हैं, क्लास में भी ज़ोर ज़ोर से हल्ला करते हैं, लड़कियों की रेस्पेक्ट नहीं करते हैं, उनकी नकल उतारते हैं और उनको हमेशा टॉर्चर करते रहते हैं। ऐसा कभी मत करना। चाहे स्कूल हो या कॉलेज हो, लड़कियों की हमेशा रेस्पेक्ट करना। कहते हैं ना कि अगर लड़कियों को वही लड़के पसंद है जो उनकी रेस्पेक्ट करते हैं, बाकी लड़कियों को वो लड़के पसंद नहीं है जो उनसे तू तड़ाक की भाषा में बात करते हैं, उनकी रेस्पेक्ट नहीं करते हैं, उनको हर कुछ चिढ़ाते हैं या उनको फ्लर्ट करते हैं, ऐसे लड़के उनको पसंद नहीं आते हैं। अगर आप लड़कियों की रेस्पेक्ट करोगे ना कॉलेज में या स्कूल में, तो लड़कियों के बीच में आपकी इमेज, आपकी वैल्यू बहुत बढ़ जाएगी। इवन आप टीचर में भी आपकी वैल्यू बढ़ जाएगी। टीचर भी खुद आपकी प्रेज, प्रशंसा करेंगे, नहीं यार ये लड़कियों की अच्छी रेस्पेक्ट करता है। तो स्कूल हो या कॉलेज हो, लड़कियों की हमेशा रेस्पेक्ट करना, आपकी इज्जत और आपकी वैल्यू बनी रहेगी और आपकी वैल्यू हमेशा बढ़ती रहेगी।
अपनी भाषा में कभी भी गाली गलौज और लड़ाई झगड़ा ना करें। अधिकतर स्टूडेंट कॉलेज में हो या स्कूल में भी हो, क्या करते हैं, टीचरों के सामने दस पंद्रह जने बैठे गाली गलौज करते रहते हैं और गाली गलौज करते हैं, कभी कभी लड़ाई झगड़े भी करते हैं। तो अपनी भाषा को मधुर बनाएं। कभी भी आप अपनी भाषा से गाली गलौज का प्रयोग ना करें, स्कूल और कॉलेज में कभी ना करें। और लड़ाई झगड़ा तो कभी मत करें। अगर आप लड़ाई झगड़ा करोगे, गाली गलौज करोगे तो टीचर के सामने तो आपकी वैल्यू खत्म ही होगी, आपके दोस्तों में आपकी वैल्यू खत्म होगी, लड़कियों में आपकी वैल्यू खत्म हो जाएगी। ध्यान रखना, लड़कियाँ लड़ाई झगड़े करने वाले, गाली गलौज करने वाले लड़कों को कभी पसंद नहीं करती। ऐसे लड़कों को लड़कियाँ कभी पसंद नहीं करती है जो बात बात पर गाली निकालते हैं, बात बात पर लड़ाई झगड़े के लिए तैयार हो जाते हैं। तो ऐसे लड़कों को न तो टीचर पसंद करते हैं, न लड़कियां पसंद करती, न कोई नहीं पसंद करता, उनकी वैल्यू जीरो हो जाती है। तो कभी भी गाली गलौज और लड़ाई झगड़े ना करें। फ्रेंडली बिहेवियर रखें, अपना बिहेवियर है ना हमेशा फ्रेंडली रखें। हर जने को फ्रेंड बनाए, उनको पढ़ाई में हेल्प करें, लड़कियों से भी फ्रेंडली बिहेवियर रखें। किसी को कोई दिक्कत आ रही है पढ़ाई में तो उनकी हेल्प करें, छोटी मोटी हेल्प करें आप। तो अगर आपका फ्रेंडली बिहेवियर होगा ना तो हर कोई आपसे टच करने की कोशिश करेगा, हर कोई आपसे दोस्ती करने की कोशिश करेगा। नहीं यार, उसका फ्रेंडली बिहेवियर है, उसका बिहेवियर बहुत अच्छा है। तो अपना बिहेवियर है ना फ्रेंडली रखें। टीचर का सम्मान, टीचर का सम्मान जरूर करें। ध्यान रखना, सामने तो आप टीचर को सम्मान करते हो, जब क्लास में टीचर नहीं होते तो बहुत सारे लड़के क्या करते हैं, टीचर का मजाक बनाते हैं, ब्लैक बोर्ड पर टीचर को बनाते रहते हैं, उनकी इमेज बनाते हैं और टीचर की नकल निकालते हैं खड़े होके पूरी क्लास में। तो लड़के भी देखते हैं और लड़के भी देखते हैं। आप देखते हो सब जने हंस रहे हैं तो उस आप क्या देखो मेरी वैल्यू बढ़ रही है। नो नेवर, उस वक्त आपकी वैल्यू नहीं बढ़ रही है, आपकी वैल्यू घट रही है, आपकी वैल्यू जीरो हो रही है। क्लास में हो या सामने हो, टीचर का सम्मान जरूर करना। अगर आप टीचर का सम्मान करोगे तो एक तो क्या होगा, आपके मन में टीचर के प्रति एक आदर की भावना आएगी और आपको सीख पाओगे। लड़की आपका सम्मान करेगी, लड़के आपके सम्मान करेंगे। आप टीचर का मजाक उड़ाओगे तो आप क्या देखोगे, मेरी वैल्यू बढ़ेगी, आपकी वैल्यू नहीं बढ़ेगी, आपकी वैल्यू जीरो हो जाएगी। इसीलिए कभी भी टीचर का सम्मान हमेशा करना। अगर आपने टीचर का सम्मान नहीं किया तो आपकी स्कूल और कॉलेज में आपकी वैल्यू जीरो हो जाएगी। टाइम पास कभी ना करें, ध्यान रखना, ये आपके करियर के लिए भी मोस्ट इम्पोर्टेंट है और आपकी स्कूल में वैल्यू के लिए भी मोस्ट इम्पोर्टेंट है। आपने स्कूल कॉलेज में टाइम पास किया तो वही फिर आपको फ्यूचर में रिग्रेट करना होगा, आपको पछताना पड़ेगा कि यार मैंने वहाँ टाइम पास क्यों किया। लड़कियों के साथ में टाइम पास करना, फ्रेंड के साथ में टाइम पास करना, गप्पे लड़ना, क्लास में मौज मस्ती करना, ऐसा कभी मत करना।
जब आपने टाइम पास किया तो समझ लेना न टीचर में आपकी वैल्यू रहेगी, न लड़कियां आपकी वैल्यू करेगी, न फ्रेंड आपकी वैल्यू करेगी। आज का टाइम टाइम पास करने का नहीं है, कभी भी टाइम पास मत करना। तो ये चीज़ें आप फॉलो कर लेना, स्कूल और कॉलेज में आपकी वैल्यू ज़रूर बढ़ जाएगी।